हेलो दोस्तों, कैसे हैं दोस्तों? मेरा नाम है नूरुल अंसारी और आप देख रहे हैं Mechanic यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग ये सीखेंगे जैसे कि ये प्रेशर फुट है, ये ख़राब हो गया है। अगर ये प्रेशर फुट ख़राब हो जाए तो आपको कैसे सही करना है, कैसे इसमें न्यू लगाना है। इसको सही नहीं करेंगे लेकिन कैसे न्यू लगाएंगे, लगाते समय वो क्या प्रॉब्लम आता है, सही नहीं बैठता है, सही बैठ भी जाता है तो नीडल कभी इस साइड लड़ता है या फिर उस साइड लड़ता है। तो ये लगाते समय न्यू प्रेशर फुट लगाते समय अच्छे से नहीं बैठता है, तो कैसे बैठाते हैं, कैसे सेटिंग करते हैं, ये इस वीडियो में आप लोग सीखने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो प्रेशर फुट है इसको हम निकाल देते हैं, इसको आपको खोल देना है, नीडल ऊपर आएगा और यहाँ पे यह है आपका, यह है आपका प्रेशर फुट नया वाला। आप लोग बोलेंगे भाई इसमें क्या हो गया कि तुम इसमें लगा रहे हो, तो यहाँ पे देखिए ये कट गया है, ये ये कट गया और ये जो पिन है ये पिन ये ढीला पड़ गया है। चलाते समय जब मशीन स्पीड से चल रही है तो ये जो पिन ये बा, ये बार बार बाहर आ जा रहा है, ठीक है, यही प्रॉब्लम है। और यहाँ से ये थोड़ा सा कट गया है और इसमें ये इस तरह से ये चाल आ गया है, इस तरह से ये यहाँ देखिए ये इसमें प्ले आ गया है, ये कट गया है। ऐसे जब इसको आप ऐसे हिलाएंगे तो ये कट गया, इसलिए इसमें हम न्यू लगा रहे हैं। भाई मशीन ये स्पोर्ट का है, मशीन स्पीड से चलती है, मोटर से चलती है, इसीलिए जो भी सामान लगाएंगे परफेक्ट लगाएंगे। अगर आप अगर ये ख़राब हो जाता है, न्यू नहीं लगाते हैं, तो जब आप सिलाई करेंगे तो कपड़ा कभी इधर जाएगा कभी उधर जाएगा, सिलाई बिल्कुल ये सीधी नहीं करेगी, कपड़ा आपका अच्छे से नहीं खींचता है, मशीन टाका देता है ये ख़राब होने की वजह से, ठीक है। बस आपको कुछ नहीं करना है, नया वाला प्रेशर फुट इसमें लगा देना है। लगाते समय अच्छे से नहीं बैठेगा तो ये हम बताएंगे इसको कैसे बैठाना है, कैसे लगाना है। टाइट यहाँ पे इसको करिए नीचे, उसके बाद इसको टाइट करिए। यहाँ देखिए हमने टाइट कर दिया। अब देखिए प्रॉब्लम ये होता है, ये लगाने के बाद ये बिल्कुल बराबर नहीं बैठता है। यहाँ देखिए हमने इसको लगा दिया, लेकिन यहाँ देखिए ये किस तरह से ये आया हुआ है, बस ऐसे ही आता है और आप लोग परेशान हो जाते हैं। आप लोग लगता है भाई ये तो ये तो प्रेशर फुट ख़राब है, क्यों नहीं बैठ रहा है? तो भाई बैठता नहीं है, किसी किसी में बैठ जाता है, लेकिन किसी किसी में बैठाना होता है। इसके लिए अब हमको क्या चाहिए, चौदह पंद्रह का पाना चाहिए। और यहाँ पे देखिए ये बीच में नहीं है, तो इसको हम ऐसे करते हैं, इतना पे, ये देखिए अभी भी ये बराबर नहीं है, यहाँ पे देख सकते हैं बराबर नहीं है। इसको आपको ऊपर करना है और यहाँ पे आपको हथौड़ी मारना है। यहाँ पे, यहाँ पे जब आप हथौड़ी मारेंगे तब ये थोड़ा सा ये इधर आ जाएगा, इधर आएगा तो बिल्कुल ये नीडल ये बिल्कुल बीचों बीच में गिरेगा। यहाँ देखिए अभी हम चलाते हैं तो ये यहाँ देखिए ये नीडल ये किस साइड ये लड़ रही है, यहाँ पे इस साइड ये लड़ के चल रही है। तो इसको ऊपर करेंगे, नीडल को ऊपर करेंगे और हथौड़ी से यहाँ पे इस पर मारेंगे तब ये उधर जाएगा। तो चलिए भाई यहाँ से हम इसको मार के सही करते हैं। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं बहुत हार्ड है, इसको थोड़ा और हथौड़ी मारना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आपको जब ये एक बार दो बार हथौड़ी मारने से अगर ये नहीं जाता है तो यहाँ से नीडल को खोल लेना है, क्योंकि नीडल नहीं खोलेंगे तो यह हथौड़ी नीडल पे लगेगा, नीडल टूट जाएगा, इसलिए नीडल को खोल लेना है। और यहाँ पे कभी भी इसको हथौड़ी मारना है तो इसको नीचे करके नहीं, इसको ऊपर करके। और ये ध्यान देना है कि ये नीडल बार पे ना लगे हथौड़ी, नीडल बार पे अगर हथौड़ी लगता है तो सारा सेटिंग ये आउट हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो हम हो सके तो इसको भी हम खोल देते हैं। अब हम इस पे मारेंगे, यहाँ पे पेज पे नहीं मारना है, यहाँ पे, यहाँ पे मारना है आपको थोड़ी। चलिए यहाँ पे मारते हैं और ऐसे देखते भी रहना है। यहाँ देखिए भाई ये आपका हो गया। थोड़ा सा हम इसको, हमने इसको ज़्यादा ही इधर मार दिया। यहाँ देखिए ये आपका बिल्कुल ये बीचों बीच में यहाँ देखिए ये आ गया। इसको हम ये देखते हैं, ये पेस्ट को टाइट करते हैं, पेस्ट ढीला हो जाता है थोड़ी मारने से। यहाँ देखिए, यहाँ आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा ज़्यादा ही इधर आ गया, तो हथौड़ी से इसको मार के थोड़ा उधर कर लेते हैं। यहाँ देखिए ये आपका हो गया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये आपका बिल्कुल बीचों बीच में आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसमें नीडल लगा के देखते हैं। इसमें नीडल लगाइए, चुटकी लगाइए और नीडल लगाइए। देखिए अभी ये आपका बिल्कुल ये बीचों बीच सेंटर में आ गया।
देखिए इसको हम चला रहे हैं, ये बिल्कुल बीचों बीच में ये आ गया। बस यही होता है भाई, नया प्रेशर फुट लगाने के बाद भी बराबर नहीं बराबर नहीं बैठता है, क्योंकि ये काली मुंडी है। जो कि मशीनों में चाहे आप कोई भी प्रेशर फुट लगाइए बिल्कुल ये बराबर बैठ जाता है, लेकिन इसमें नहीं होता, इसमें बैठाना पड़ता है। अब ये देखिए ये हो गया, मशीन चल रही है, बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये जब आप नया प्रेशर फुट लगा देंगे उसके बाद मशीन को चलाएंगे तो कपड़ा बिल्कुल अच्छे से खींचेगी, कपड़ा बिल्कुल बराबर खींचेगा, ना ही इधर जाएगा ना ही इधर जाएगा। कोरी पे चलाते समय जैसे कि पाइपिंग बनाते हैं तो पाइपिंग बनाते समय आपका सिलाई नीचे नहीं उतरेगा, बिल्कुल सीधा चलेगा नया प्रेशर फुट लगाने से, क्योंकि ये कट जाता है यहाँ पे और इसके अंदर ऐसे ये पले बताता है ऐसे, इसलिए हमने इसमें न्यू प्रेशर फुट लगाया है। तो इतना सारा प्रॉब्लम सही हो जाता है। तो ये आप लोगों ने सीख लिया नया नया प्रेशर फुट कैसे लगाना है, लगाते समय इसको कैसे बैठाना है, सीधा कैसे करना है। और आप ऐसा थोड़ी नहीं मारेंगे, यहाँ आप चौदह पंद्रह पाना सही करेंगे तो नहीं सही होगा, तो हथौड़ी तो आपको मारना ही पड़ेगा भाई, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अगर आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगती है, कुछ समझ में आया हो, सीखने को मिला हो, तभी वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, सिलाई मशीन से रिलेटेड बहुत सारा वीडियो आने वाला है और चैनल पे जाइए, देखिए, सीखिए, जो भी जानकारी मिलेगी बिल्कुल जेन्युइन और आपको समझ में आएगा। ऐसा नहीं कि बस ऐसे बताते गए बताते गए और आपको समझ में ना आए, आपको बिल्कुल भी समझ में आएगा। हमारा सिखाया हुआ काम आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, बस आपको ध्यान से देखना होगा। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।